हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अच्छे, स्वस्थ और मस्त होंगे और आप सबकी बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी बेहतरीन चल रही होगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे गणित के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। जैसा कि दोस्तों आगामी बिहार शिक्षक भर्ती में पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है दोस्तों, यदि एक भिन्न के अंश तथा हर का योग जो है ग्यारह हो और यदि अंश में एक जोड़ दिया जाए तथा हर में से दो घटा दिया जाए तो भिन्न जो है दो बटा तीन बन जाती है। तो अभीष्ट भिन्न हमें बताना है दोस्तों। तो दोस्तों एग्जाम में जो है समय बहुत कम होता है, तो दोस्तों ऐसे सवालों को जो हम ऑप्शन से सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों देखिएगा ये सवाल जो है ऑप्शन से कैसे सॉल्व होगा। यहाँ पे कहता है कि अंश तथा हर का योग जो है वो कितना है, ग्यारह है। यदि दोस्तों हम अभीष्ट भिन्न मान लेते हैं तीन बटा आठ है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा अंश और हर को जोड़ने पर ग्यारह आना चाहिए, तो यहाँ पर भी अंश और हर को जोड़ेंगे कितना आएगा, ग्यारह आ गया। अब यहाँ अगला कंडीशन क्या है, अंश में एक जोड़ दे, अंश में दोस्तों एक जोड़ दिया जाए और हर में से दो घटा दिया जाए, हर में से दो घटा दिया जाए तो भिन्न कितना हो जाता है, दो बटा तीन हो जाता है। तो दो बटा तीन। अब इसी को दोस्तों सॉल्व करते हैं, यदि दो बटा तीन आ गया तो पहला वाला उत्तर सही हो जाएगा, तो तीन और एक चार हो जाएगा, चार बटा दोस्तों छः हो जाएगा बराबर दो बटा तीन हो गया, दो दूनी चार, दो तिहाई छः। जैसा कि दोस्तों हम यहाँ पे देख रहे हैं कि दो बटा तीन इधर मान आया है और इधर दो बटा तीन था, तो यहाँ पे दोनों पक्षों का मान क्या आ गया, बराबर हो जा रहा है। तो दोस्तों अभीष्ट भिन्न इसमें से कौन सी होगी, तीन बटा आठ होगी। तीन बटा आठ दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एक द्विअंकी संख्या के अंकों को परस्पर बदलने से प्राप्त संख्या मूल संख्या से 18 अधिक है, संख्या के अंकों का योग छह हो तो मूल संख्या बताइए। ऐसे सवालों को भी दोस्तों हम जो है ऑप्शन से सॉल्व करेंगे, क्योंकि एग्जाम में समय बहुत कम होता है। तो दोस्तों ये सवाल जो है ऑप्शन से भी हल हो जाएगा। यदि आप इसको सवाल को नहीं लगा पा रहे हैं तो इसको आप ऑप्शन से आराम से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे अंकों का योग देखिए लास्ट में लिखा है कि अंकों का योग कितना है, छह है। तो दोस्तों पहला अंक ये हो गया, दूसरा अंक ये हो गया, इन दोनों को जोड़ेंगे कितना आ रहा है, दस आ रहा है। इन दोनों को जोड़ेंगे कितना आ रहा है, दस आ रहा है। इसका मतलब पहला वाला और दूसरा वाला उत्तर तो गलत हो गया। तीसरा चेक करते हैं दोस्तों, तीसरे में जोड़ने पर कितना आएगा, छः आएगा, और चौथे को भी जोड़ने पर कितना आएगा, छः आएगा। तो सी या डी उत्तर जो है सही होगा। तो संख्या के अंकों का योग छः है, पहला प्रतिबंध जो है दोनों पे लागू होता है। अब दोस्तों दूसरा प्रतिबंध यहाँ पे देख लेते हैं, जो कहा है यदि दो अंकों की संख्या के अंकों को परस्पर बदल दे। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, अंकों को बदलेंगे। मान दोस्तों हम मान लेते हैं वो मूल संख्या क्या है, चौबीस है। यहाँ पे हमने क्या मान लिया, चौबीस। चौबीस मेरा जो है सही उत्तर होगा। अब दोस्तों क्या करेंगे, अंकों को परस्पर बदलने पर, अब दोस्तों इनके अंकों को क्या कर देते हैं, परस्पर बदल देते हैं। तो बदलेंगे कितना आएगा, बयालीस आ जाएगा। बदलने से प्राप्त संख्या मूल संख्या से अठारह अधिक है।
तो ये दोस्तों जो नया संख्या प्राप्त हुआ है वो मूल संख्या से, मूल संख्या मेरा 24 है, मूल संख्या से कह रहा है कि 18 अधिक है, तो हम चेक कर लेते हैं। 24 में से 18 जोड़ लेते हैं दोस्तों, 24 में 18 जोड़ेंगे कितना आएगा, आठ चार बारह और बयालीस आ गया। जैसा कि जो प्रतिबंध में कह रहा है वो सही कह रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा, 24 हो जाएगा। सवाल है दोस्तों, यदि करड़ी ए प्लस करड़ी बी बराबर 17 दिया है और करड़ी ए माइनस करड़ी बी बराबर एक दिया है तो करड़ी में ए बी का मान बताना है। कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले लिख लेते हैं करड़ी ए प्लस करड़ी बी बराबर सत्रह हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे करड़ी ए माइनस करड़ी बी बराबर कितना, एक हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जोड़ने पर इसको हल कर लेते हैं, तो जोड़ेंगे तो बी और बी कट जाएगा, यहाँ पे क्या बचेगा, दो करड़ी में ए बराबर सत्रह और एक को जोड़ेंगे दोस्तों अट्ठारह हो जाएगा, तो दो नवा कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। करड़ी ए का मान दोस्तों कितना आया, नौ आ गया। अब दोस्तों हम करड़ी बी का मान निकाल लेते हैं, तो करड़ी ए का मान समीकरण नंबर एक में रख देते हैं। तो समीकरण नंबर एक है करड़ी ए प्लस करड़ी बी बराबर कितना, सत्रह है। तो दोस्तों यहाँ पे करड़ी ए का मान रखेंगे नौ प्लस करड़ी बी बराबर कितना, सत्रह। करड़ी बी का मान निकालेंगे दोस्तों, सत्रह माइनस नौ हो जाएगा, तो करड़ी बी बराबर कितना आ जाएगा, सत्रह में से नौ गए आठ आ जाएगा। तो दोस्तों करड़ी बी का मान है यहाँ पे हमें पता चल गया आठ और करड़ी ए का मान नौ। हमसे पूछ रहा है दोस्तों कि करड़ी में ए बी का मान बताइए। इसका मतलब दोस्तों हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, करड़ी ए गुणते करड़ी बी लिख सकते हैं। दोनों का मान रखेंगे दोस्तों, यहाँ हो जाएगा नौ और गुणते करड़ी बी का मान आठ, नौ अठे कितना हो जाएगा बहत्तर, बहत्तर दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, पांच संख्याओं का औसत पैंसठ है, इनमें से प्रथम दो संख्याओं का औसत इक्यासी तथा अंतिम दो संख्याओं का औसत अड़तीस है, तो तीसरी संख्या बताइए। कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले यहाँ पे दिया है पांच संख्याओं का जो दोस्तों यहाँ पे औसत, पांच संख्याओं का औसत कितना दिया है, पैंसठ दिया है, तो हम इनका योग निकाल लेते हैं। तो योग निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, पाँच में पैंसठ का गुणा कर देंगे, तो पचहम पच्चीस, पाँच छः तीस, दो कितना हो जाएगा, बत्तीस हो गया। आगे क्या कहता है, प्रथम दो संख्याओं का औसत कितना है, इक्यासी है। शुरू से दो संख्याओं का औसत कितना दिया है दोस्तों, दो संख्याओं का औसत दिया है इक्यासी। इनका भी दोस्तों हम योग निकाल लेते हैं। योग निकालने के लिए दोनों का गुणा करेंगे, दो एक का दो, दो अट्ठे सोलह हो गया। आगे क्या कहता है, अंतिम दो संख्याओं का औसत अड़तीस है। अंतिम से दो संख्याओं का जो औसत दिया है दोस्तों वो कितना दिया है, अड़तीस दिया है। इनका भी दोस्तों हम योग निकाल लेते हैं। तो योग निकालेंगे, दो में अड़तीस का गुणा कर देंगे, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा और दो तीन छः और एक सात हो जाएगा। अब दोस्तों पूछ रहा है कि तीसरी संख्या क्या होगी, तो दोस्तों तीसरी संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, तीसरी संख्या बराबर हो जाएगा जो पहली संख्या मिला है 325 में से दोस्तों घटा देंगे किसको, इन दोनों को जोड़कर, तो एक सौ बासठ प्लस कितना हो जाएगा, छिहत्तर हो जाएगा।
तीन सौ पच्चीस माइनस छः दो आठ हो जाएगा, सात छः तेरह हो जाएगा, एक एक दो, दो सौ अड़तीस हो गया। घटा देंगे दोस्तों कितना जाएगा, पंद्रह में से आठ गए, पंद्रह में से आठ गए दोस्तों सात आ जाएगा और ग्यारह में से तीन गए आठ आ जाएगा। तो दोस्तों तीसरी संख्या क्या होगी, सत्तासी होगी। सत्तासी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एक विद्यार्थी को दो पे घाते पाँच गुणते नौ का स्क्वायर लिखने को कहा गया, परंतु उसने दो हज़ार पाँच सौ बानवे लिख दिया। इन दोनों में कितना संख्यात्मक अंतर है, कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। दोनों में अंतर पूछ रहा है तो क्या कर दें, दो पे घाते पाँच गुणते नौ का स्क्वायर माइनस दो हज़ार पाँच सौ बानवे हो गया। तो दोस्तों दो पे घाते पाँच का मान कितना होता है, बत्तीस, और नौ का स्क्वायर कितना होता है, नौ नौ इक्यासी होता है, माइनस दो हज़ार पाँच सौ बानवे हो जाएगा। अब दोस्तों बत्तीस में इक्यासी का गुणा कर देते हैं, तो दोस्तों बत्तीस में इक्यासी का गुणा करेंगे तो दो हज़ार पाँच सौ बानवे आएगा और माइनस दो हज़ार पाँच सौ बानवे घटाएंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। जीरो जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एक बटा दो तथा तीन बटा पाँच के बीच निम्न में से कौन सी परिमेय संख्या होगी। तो दोस्तों इन दोनों के बीच में कौन सी परिमेय संख्या होगी, कैसे निकालेंगे ध्यान समझिएगा। सबसे पहले क्या करते हैं, एक बटा दो को भाग करके देख लेते हैं कितना आएगा। तो दोस्तों इसका मान आएगा जीरो दशमलव पाँच, और तीन बटा पाँच को अगर दोस्तों हम भाग करें कितना आएगा, जीरो दशमलव छः। इन्हीं दोनों के बीच की परिमेय संख्या हमें ज्ञात करना है। तो दोस्तों इसको अगर हम भाग करें कितना आएगा, जीरो दशमलव चार आएगा। और दोस्तों इसको अगर भाग करेंगे सात चार से तो कितना जाएगा दोस्तों, जीरो बढ़ाएंगे तो सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात पचे पैंतीस हो जाएगा। दस में से पाँच गए पाँच, जीरो सात कितना हो जाएगा दोस्तों, उनचास हो जाएगा, एक आएगा। दशमलव को दो स्थान तक दोस्तों इसको लिख लेते हैं तो ये इतना हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच सात। दो बटा तीन को भी दोस्तों अगर हम यहाँ पे भिन्न बदलेंगे तो जीरो दशमलव कितना हो जाएगा, छः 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 हो जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों एक बटा तीन को अगर दशमलव में लिखेंगे कितना आ जाएगा, जीरो दशमलव तीन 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 आ जाएगा। अब हम देख लेते हैं दोस्तों कि इन दोनों के बीच में कौन सी संख्या यहाँ पे आ रही है। तो दोस्तों जीरो दशमलव पाँच जीरो और जीरो दशमलव छः जीरो के बीच कौन सी संख्या आएगी, जीरो दशमलव पाँच सात आएगा। तो दोस्तों जीरो दशमलव पाँच सात किसका मान है, चार बटा सात का मान है। तो इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या कौन सी होगी, चार बटा सात हो जाएगा। तो चार बटा सात इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, चार कैमरों तथा छह सेल फोनों का मूल्य इक्यावन हजार तीन सौ पैंसठ रुपया है, तो बारह कैमरों तथा अठारह सेल फोनों का मूल्य कितना होगा, कैसे निकालेंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। दोस्तों हम यहाँ पे कैमरे को मान लेते हैं यक्स और सेल फोन को हम मान लेते हैं वाई। तो दोस्तों चार कैमरा और छः सेल फोन का जो मूल्य है वो कितना है दोस्तों, इक्यावन हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपया है। हमसे पूछ रहा है कि बारह कैमरा और अठारह सेल फोन का मूल्य पूछ रहा है। तो दोस्तों यदि हम इसमें जो है दोनों पक्षों में तीन का गुणा कर दें, तीन का गुणा कर दें तो चार एक्स प्लस छः वाई बराबर तीन गुणते इक्यावन हज़ार तीन सौ पैंसठ हो जाएगा। तो दोस्तों इन दोनों का हम गुणा करेंगे, तीन चौक कितना हो जाएगा बारह एक्स और तिरछा कितना हो जाएगा अठारह वाई हो जाएगा। तीन का इसमें गुणा करेंगे, तीन पचे पंद्रह, तिरछा का अठारह और एक उन्नीस, तीन त्रिक का नौ और एक दस, तीन एक का तीन और एक चार हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह हो जाएगा। तो दोस्तों बारह कैमरा और अठारह सेलफोन का मूल्य कितना होगा, एक लाख चौवन हज़ार पंचानवे रुपया होगा। जैसा कि दोस्तों तीसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। अगला प्रश्न दोस्तों, करड़ी बत्तीस प्लस करड़ी अड़तालीस बटे करड़ी आठ प्लस करड़ी बारह का मान कितना होगा, कैसे लगाएं दोस्तों, ध्यान समझिएगा। करड़ी बत्तीस को दोस्तों हम लिख सकते हैं सोलह गुणते दो प्लस करड़ी अड़तालीस को दोस्तों हम लिख सकते हैं सोलह गुणते तीन बटा, अब दोस्तों करड़ी आठ को क्या लिख सकते हैं, चार गुणते दो लिख सकते हैं और बारह को क्या लिख सकते हैं, चार गुणते तीन लिख सकते हैं। दोस्तों सोलह का वर्गमूल कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, दो का वर्गमूल नहीं निकलेगा, प्लस सोलह का वर्गमूल चार हो जाएगा दोस्तों और तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा, बटे यहाँ पर दोस्तों चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, ये दो का वर्गमूल नहीं निकलेगा, प्लस चार का वर्गमूल दोस्तों दो हो जाएगा, तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा। ऊपर दोस्तों चार कॉमन हो जाएगा तो कितना बचेगा, करड़ी दो प्लस करड़ी तीन, और दोस्तों नीचे जो है दो कॉमन हो जाएगा, करड़ी दो प्लस करड़ी तीन बचेगा, कैंसिल हो जाएगा और दो दूना चार। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा, दो हो जाएगा, दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।